नमस्कार भाई, सभी को नमस्कार। पूरी ऊर्जा, पूरे तन मन धन के साथ जैसा कि आप सभी लग रहे हैं अपनी तैयारी करने में, आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहूंगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे 2022 के इस बार के सिलेबस के अंदर 9 चैप्टर बचे हैं और हम सभी के सभी देखो 9 चैप्टर्स के Most Important Questions की सीरीज को लेकर चल रहे हैं। आज लास्ट वीडियो है। हमारे जो टोटल 9 चैप्टर इस बार बचे हैं उनमें जो नाइन्थ चैप्टर आएगा, यानी जिसका चैप्टर नंबर एक्चुअल के अंदर फोर्टीन्थ है, लेकिन चूंकि 9 चैप्टर ही हमारे सिलेबस में है तो आज अंतिम चैप्टर के साथ हम हमारे सिलेबस की देखो विदाई करने जा रहे हैं। हमारा पूरा जो सिलेबस है केवल हमने 9 घंटों की क्लास के अंदर कंप्लीट कर लिया। हर दिन 1 घंटे 9 दिन तक लगातार हमने देखो बात करी है और आज चलकर हमारा जो सिलेबस है वो पूरा होने जा रहा है। मेरे प्यारे साथियों, अब इन प्रश्नों को करना <coughs> सॉरी आपको इतनी मतलब भयंकर वाली सक्सेस जो है वो इन प्रश्नों के माध्यम से मिलने वाली है। अच्छा, केवल यही नहीं रुकना, मैंने आपको देखो बता रखा है कि आपको अगर 100 आउट ऑफ 100 अचीव करना है, because our target is 100 out of 100 with Insta Guruji. If you want to achieve this target then you must have to learn some more thing. और वो क्या, जो आपके एनसीईआरटी की बुक्स हैं या जो आपकी रेफरेंस बुक्स है उनके अंदर जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन जहां से बन सकते हैं, कहां से, जो मैंने आपको बताया समरीज जहां पे होती है, जहां पे आपका सारांश होता है, आपको वहां से उनको पढ़ना है। मेरे प्यारे साथियों, 100 में से 100 नंबर लाने Physics में बहुत आसान है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आप 100 आउट ऑफ 100 के लिए तैयारी करें। मैं आप सभी के लिए शुभकामनाएं प्रेषित करता हूँ। देखो हम स्टार्ट करते हैं आज हमारे चैप्टर को, बड़ा चैप्टर है। आप आज तक आपको जितने मैंने पेपर दिए ना, सबके अंदर जो पेपर के क्वेश्चन थे वो लगभग 10-12 क्वेश्चन के अंदर 10-11 क्वेश्चन अधिकतम थे, 11 क्वेश्चन तो वहां तक निपटा दिया था। आज देखना हमारे पेपर इस साइड से भरा है और इस साइड भी एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पे दिया है। टोटल 17 क्वेश्चन दिए। It means this is the you know largest chapter in our syllabus. ये सबसे बड़ा चैप्टर है। वैसे अगर अंकों के लिहाज से देखें, अगर अपन जो मार्क्स के अकॉर्डिंग अगर अपन देखें तो आपका जो चैप्टर नंबर 9 था रे ऑप्टिक्स वाला एंड ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स वाला, यानी किरण प्रकाशिक और प्रकाशिक उपकरण वाला, वो चैप्टर नंबरों के लिहाज से सबसे बड़ा था। 9 नंबर का चैप्टर था वो। लेकिन ये चैप्टर वास्तव में लेंथी चैप्टर है, तो इसकी बात करते हैं फटाफट। हमारा पहला क्वेश्चन, वर्जित ऊर्जा अंतराल को परिभाषित करते हुए नेज व अपद्रव्यी अर्धचालकों में अंतर स्पष्ट कर दो। तो किसे कहेंगे भाई वर्जित ऊर्जा अंतराल? हम कहते हैं भाई, भाई चालक जो होते हैं ना, उनके अंदर मैं आपको देखो थोड़ा सा इसको ओवरव्यू देना चाहूंगा। देखो कोई भी चालक होता है या कुचालक होता है या कोई भी अर्धचालक होता है या मैं कहता हूँ कोई भी पदार्थ होता है, उसके अंदर इस तरह के देखना बैंड पाए जाते हैं। नीचे जो आपको एक बैंड दिख रहा है ये एक काल्पनिक तौर पर है, वास्तव में ऐसे देखने में नहीं होते, केवल काल्पनिक तौर पर। जो नीचे वाला बैंड होता है ना, इसको हम लोग बोलते हैं संयोजी बैंड, ठीक है। ये वैलेंस बैंड होता है, इसको अपन इंग्लिश में बोलते हैं वैलेंस बैंड, इसलिए मैं इसको लिखता हूँ वीबी से। और ऊपर वाला जो आपका बैंड होता है वो होता है कंडक्शन बैंड, चालन बैंड, इसको मैं सीबी से लिखता हूँ। इन दोनों के बीच में देखो यहाँ पे जगह है, होता क्या, देखो चालन बैंड जो आपका संयोजी बैंड इसके अंदर होता है आपके इलेक्ट्रॉन, ये तो सभी प्रकार के पदार्थों में पाए जाते हैं, चाहे वो कुचालक हो, चाहे वो अर्धचालक हो, चाहे फिर वो आपके चालक हो। लेकिन यहां से जब इलेक्ट्रॉन इसमें पहुंचते हैं ना, तभी वो पदार्थ चालक बनता है या चालकता का गुण दर्शाता है। अब देखना मेरे प्यारे साथियों, अगर ये यहाँ पे बीच में जो गैप है ये ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ तक पहुंचने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए, जितनी हो सकता है पॉसिबल भी ना हो। तो अपन बात करते हैं ना जो कुचालक होते हैं, तो कुचालकों के अंदर क्या होता है, ये बीच का अंतराल काफी ज्यादा होता है। मैं बात करूं अर्धचालकों की तो उनके अंदर भी बीच में अंतराल होता है, लेकिन इतना होता है कि अपन ऊर्जा देकर इलेक्ट्रॉन को यहां से ऊपर भेज सकते हैं, यहां तक भी बात ठीक है। लेकिन जो आपके चालक होते हैं उनके अंदर यहाँ पे जो अंतराल है बीच में होता ही नहीं, आराम से इलेक्ट्रॉन यहां से यहां, यहां से यहां गति कर सकते हैं, तो उनको अपन बोलते हैं चालक। अब तो अपने प्रश्न पे आना है अपन को।
अपना प्रश्न पूछ रहा है भाई इस अंतराल के बारे में, वर्जित ऊर्जा अंतराल से आप क्या समझते हैं? लेकिन कितनी आसान सी परिभाषा आ गई कि संयोजी बैंड तथा चालन बैंड के मध्य ऊर्जा का जो अंतराल पाया जाता है, जहां इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना नगण्य होती है, उसे वर्जित ऊर्जा अंतराल कहते हैं। इंग्लिश में हम इसको बोलते हैं फॉरबिडेड एनर्जी गैप, ठीक है। इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखें। इसी प्रश्न में आपसे मैंने पूछा नैज और अपद्रव्यी अर्धचालक है ये किसे कहते हैं, इनमें अंतर बता दो। बहुत आसान सी बात अभी, जो शुद्ध अर्धचालक होते हैं जिनमें अशुद्धियां नहीं पाई जाती उन्हें नेज अर्धचालक कहते हैं, लेकिन इनकी चालकता बहुत कम होती है। नेज अर्धचालकों की चालकता को बढ़ाने के लिए इसमें कुछ अशुद्धियों का मिश्रण मिलाया जाता है, इसे अपद्रव्यी या बाह्य अर्धचालक कहते हैं। कितनी सिंपल सी बात आ गई। आगे बढ़ते हैं। मैं कहता हूँ बहुत शानदार फरवरी का महीना और इसके अंदर बिल्कुल प्रेम के सहित आपको इस Physics को पढ़ना है, प्रेम पूर्वक पढ़ना है। नौ चैप्टर हैं, कहीं कोई आपका बाल बांका नहीं कर सकता सौ में से सौ नंबर लाने से। सेकंड क्वेश्चन है, अर्धचालक युक्तियों को बनाने के लिए सिलिकॉन की तुलना में जर्मेनियम को अधिक वरीयता दी जाती है, क्यों भाई? भाई सीधी सी बात है भाई, अर्धचालक अपन बनाते हैं तो अपन को यूं चाहिए कि भाई यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आसानी से पहुंच जाए। जर्मेनियम जो है ना उसके लिए इस वर्जित ऊर्जा अंतराल का मान सिलिकॉन की तुलना में कम होता है, तो जब जर्मेनियम के लिए इसका मान सिलिकॉन की तुलना में कम होगा तो आसानी से जो इलेक्ट्रॉन वो यहाँ से यहाँ तक पहुंच जाएंगे, मूव ऑन कर जाएंगे, तो चालकता का मान हमें कुछ अच्छा मिलता है। इसलिए सिलिकॉन की तुलना में वरीयता हम लोग देते हैं जर्मेनियम को। सिलिकॉन के लिए वन पॉइंट फाइव के करीब होता है और अगर मैं बात करूँ जर्मेनियम के लिए तो ये लगभग लगभग वन पॉइंट समथिंग के करीब होता है। तो अपन क्या कहते हैं कि भाई जो जर्मेनियम उसके लिए वर्जित ऊर्जा अंतराल का मान कम होने के कारण ज़्यादा श्रेष्ठ है सिलिकॉन की तुलना में। आगे देखना तीसरा हमारा प्रश्न, डोपिंग क्या है? मेरे प्यारे साथियों, अभी भी आपने जब मेरे से परिभाषा सुनी है अपद्रव्यी अर्धचालक की, तो मैंने आपको कहा कि उसमें अपन कुछ अशुद्धि का मिश्रण मिलाते हैं ताकि उसकी चालकता बढ़ जाए। तो ये जो प्रक्रिया है ना, इसी को हम लोग कहते हैं डोपिंग। लिखेंगे कैसे? नेज अर्धचालकों की चालकता बढ़ाने के लिए उनमें अशुद्धियों का कुछ मिश्रण मिलाया जाता है, इस प्रक्रिया को डोपिंग कहते हैं। जिस पदार्थ को आप मिलाते हो उसको डोपेंट कहते हैं, मादक पदार्थ बोलते हैं, और ये जो प्रक्रिया इसको हिंदी में बोलते हैं मादन। तो मादन या डोपिंग एक ही बात है। आगे चलते हैं, पीएन संधि क्या है? <clears throat> सॉरी थोड़ा गला खराब हो रहा है। पीएन संधि क्या है, इसके निर्माण को समझाइए। भाई बहुत ही आसान सी बात है, देखो सुनना, ये मान लो अपने पास कोई एक अर्धचालक का क्रिस्टल था, एक अर्धचालक है, मान लो कोई सिलिकॉन का क्रिस्टल है या फिर कोई जर्मेनियम का क्रिस्टल है, क्रिस्टल है। अपन ने क्या किया भाई, अपन ने देखा कि इसके इधर वाले आधे भाग के अंदर तो मैं मान लो पी प्रकार की अशुद्धि को मिला देता हूँ, इसके इधर वाले आधे भाग में मैं एन प्रकार की अशुद्धि को मिला देता हूँ। क्या किया देखो दोबारा सुनना, मैंने किसी अर्धचालक के एकल क्रिस्टल में एक तरफ पी प्रभाग और एक तरफ एन प्रभाग की अशुद्धियां मिला दिया, एन प्रकार की या पी प्रकार की अशुद्धि मैंने मिला दी। तो इन दोनों अशुद्धियों को जो मिलाने वाला इस संपर्क तल है ना, इसी संपर्क तल को हमने क्या नाम दे दिया, पी एन संधि। देखो पी और एन के बीच में एक संधि का काम करे, इसलिए इसका नाम क्या हुआ, पी एन संधि। लिखेंगे कैसे, जब किसी अर्धचालक के एकल क्रिस्टल में पी व एन प्रकार की अशुद्धियों का मादन किया जाता है तो इन दोनों अशुद्धियों को मिलाने वाले संपर्क तल को ही पी एन संधि कहते हैं। कितनी सिंपल सी बात हुई। आगे देखना, इसके निर्माण को समझाइए, इसके निर्माण को अपने समझा दिया ये कैसे बनती है, ठीक है, बहुत सिंपल सिंपल सी बात है। आगे बढ़ते हैं, उभयनिष्ठ उत्सर्जक प्रवर्धक उभयनिष्ठ आधार प्रवर्धक की तुलना में अधिक श्रेष्ठ है, क्यों? वही बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। जो आपका कॉमन इमीटर है ना, ये है उभयनिष्ठ उत्सर्जक, ई का मतलब इमीटर, इमीटर मतलब उत्सर्जक, और ये दूसरा आपका होता है कॉमन बेस यानी उभयनिष्ठ आधार। हम कहते हैं भाई जो उभयनिष्ठ उत्सर्जक है ये वाला, ये ज्यादा अच्छा है इसकी तुलना में, क्यों? देखो सुनना, इसके जरिए अपन को केवल धारा लाभ प्राप्त होता है, जबकि ये जो है ना आपका कॉमन इमीटर, इसके जरिए धारा लाभ भी ले लो, वोल्टा लाभ भी ले लो, शक्ति लाभ भी ले लो, तीनों प्रकार के लाभ अपन को प्राप्त होते हैं। इसलिए अपन कहते हैं कि भाई कॉमन इमीटर जो है ना या उभयनिष्ठ उत्सर्जक अभिविन्यास इस उभयनिष्ठ उत्सर्जक उभयनिष्ठ आधार की तुलना में अधिक श्रेष्ठ होता है, क्योंकि तीनों लाभ अपन को प्राप्त हो रहे हैं। वही जो चीज अपन को ज्यादा प्रॉफिट देती है वो चीज अपने लिए ज्यादा श्रेष्ठ होती है। ये तो अपन को एक प्रकार का लाभ ही देती है, लेकिन ये तीनों प्रकार के लाभ अपन को उपलब्ध कराते हैं, इसलिए सीई जो है वो ज्यादा श्रेष्ठ है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित डायोड के प्रतीक चिन्ह बनाइए, कौन सी अभिनति में इनको जोड़ा जाता है और इनके कोई उपयोग बता दो। बहुत आसान सी बात। देखो आपसे तीन चीजें पूछी, एक तो पूछा एलईडी, देखो एलईडी। अच्छा एक बार बात आपको और बता दूं, इस एलईडी की फुल फॉर्म भी आपको ध्यान रखनी है, इस बार आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हो सकता है कि वहां पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के अंदर आपको चार नाम देते हैं, उनमें से एक नाम सही हो, बाकी नाम गलत हो, ठीक है। तो इसका नाम क्या है, लाइट इमिटिंग डायोड, प्रकाश उत्सर्जक डायोड, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। एलईडी का देखो प्रतीक चिन्ह बनाना बहुत ही आसान सा, देखो एलईडी का प्रतीक चिन्ह बनाना, एलईडी क्या है एक प्रकार का डायोड, तो पहले तो अपन देखो बना देंगे डायोड का निशान, इसको एक अपन गोल घेरे में बना देंगे। अब देखो एलईडी है, प्रकाश को उत्सर्जित करेगी, इसलिए देखो इससे बाहर निकलते हुए तीर के निशान अपन दो तीर के निशान लगा रहे हैं। इसका मतलब क्या है, ये किसका प्रतीक चिन्ह हो गया, एक ऐसा डायोड जो कि प्रकाश को उत्सर्जित कर रहा है, लाइट को इमिट कर रहा है, ऐसा एक डायोड है, इसलिए इसका नाम क्या हो गया, लाइट इमिटिंग डायोड, इसका प्रतीक हो गया। इसको कैसी अभिनति में जोड़ते हैं परिपथ में, ध्यान रखना इसको अग्र बायस में जोड़ते हैं, अग्र अभिनति के अंदर इसको परिपथ में जोड़ा जाता है, ठीक है। इसके उपयोग देखो, इसके उपयोग बहुत ही आसान से, एक तो ये एक वर्णी प्रकाश का अच्छा स्रोत है, एक वर्णी प्रकाश मतलब एक रंग का, सात रंग होते हैं प्रकाश में, उसमें से केवल अगर अपन को सिंगल कलर चाहिए तो एक वर्णी प्रकाश स्रोत के लिए एलईडी सबसे बेस्ट होता है। दूसरा, इसकी लाइफ बहुत अच्छी होती है, ये सॉलिड होती है। फिर इसका उपयोग अपन देखो विभिन्न प्रकार की युक्तियों के अंदर, जैसे टॉर्च के अंदर कर लिया, गाड़ियों की हेडलाइट के अंदर एलईडी का उपयोग होता है, मोबाइल फोन की फ्लैश लाइट के अंदर इसका उपयोग होता है, तो इसके अनगिनत उपयोग आप जितने चाहो उतने लिख सकते हो। आगे देखना, अगला आपसे पूछा फोटो डायोड। देखो इसका जस्ट ऑपोजिट कर रहा हूं, मैंने क्या किया, देखो फोटो डायोड की जब मैं बात करता हूं तो मैंने ऐसा कैसा देखो निशान बनाया, ये एक अपने पास डायोड है, इसको मैंने गोल घेरे में लिया, ये दो मैंने रेखाएं खींची, और इस पर जो तीर है ना, जो अपन ने इस वाले में बाहर निकलती दिखाई थी, इसमें मैंने इसकी तरफ आती दिखा दी। ये क्या बन गया हमारा फोटो डायोड बन गया। फोटो डायोड को अपन परिपथ में पश्च बायस में जोड़ते हैं, we connect this photo diode in circuit in reverse biasing, okay, ध्यान रखना इसको अपन रिवर्स बायस के अंदर परिपथ के अंदर जोड़ते हैं, ठीक है। इसके क्या उपयोग है भाई, सोलर सेल है उसके अंदर यही तो है, प्रकाश संसूचक जो सेल होते हैं या प्रकाश चालित जो सेल होते हैं उनके अंदर इसका उपयोग करते हैं, फायर अलार्म के अंदर इसका उपयोग करते हैं, बहुत सारे अनेकों उपयोग है इसके। एलडीआर जो आपने नाम सुना वो इसी के ऊपर आधारित है। आगे चलते हैं, तीसरा आपसे पूछे जेनर डायोड। भाई जेनर डायोड का प्रतीक तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ये देखो डायोड है जेनर एक तरह का, तो मैंने देखो डायोड का निशान बनाया, इसको गोल घेरे बंद किया। अब साथ में देखो जेनर डायोड के अंदर क्या करना है, आपको ऐसे निशान बनाना है, एक रेखा खींचना, ये तो देखो जनरली डायोड का निशान होता है, इस पर एक इधर कर देना निशान, एक इधर कर देना। ये जो आपके युक्ति मैंने यहाँ पे दिखाई, इसको अपन बोलते हैं जेनर डायोड। जेनर डायोड को भी परिपथ में पश्च बाईस में जोड़ते हैं, ध्यान रखना। इसके उपयोग भाई वोल्टता नियंत्रक के रूप में इसका उपयोग होता है, वोल्टता नियामक के रूप में इसका उपयोग होता है, ठीक है। इस तरह से परिपथ के अंदर इसका उपयोग किसके रूप में करते हैं अपन, वोल्टेज स्टेबलाइजर के रूप में करते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखना जो आपका सातवां प्रश्न मैंने आपको पेपर दे रखा है, वो सातवां प्रश्न आप लोग वहां से हटा देना, क्योंकि नीचे आप लोग देखोगे कि जो आपका पंद्रह प्रश्न है, मैंने सातवें प्रश्न और पंद्रह प्रश्न में लगभग एक सी बातें पूछी, तो सातवां प्रश्न नहीं करके अपन पंद्रह ही करेंगे उसको। अगले चलते हूँ मैं, मतलब आठवां जो प्रश्न अपना, ट्रांजिस्टर का प्रयोग दोलित्र के रूप में किस प्रकार से होता है समझाइए। तो ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। देखो इसको समझना पड़ेगा, इसके डायग्राम को आपको समझना पड़ेगा, तब चलकर अपन इसको अच्छे से समझा पाएंगे। देखो इसका डायग्राम कितना आसान सा है, वास्तव में आसान है और वास्तव में ये एक अच्छी युक्ति है। अपन कहेंगे कि इसको देखो दोलित्र ऐसी युक्ति जो बिना निवेशी प्रत्यावर्ती वोल्टता के अपने दिष्ट वोल्टता से वांछित या आवश्यक आवृत्ति की प्रत्यावर्ती धारा प्रदान कर सके, ऐसी युक्ति को अपन बोलते हैं दोलित्र। इस दोलित्र का जो मुख्य सर्किट है ना वो है इसका एलसी सर्किट। देखो अपन करते क्या, पहले तो मैं एक एलसी सर्किट बना रहा हूँ। किसको कहेंगे एलसी सर्किट, देखने गौर से देखना, बहुत आसान सा टॉपिक है, वास्तव में बहुत आसान टॉपिक है। थोड़ा सा मैं इसको सिमेट्रिक रखते हुए बनाना चाहूंगा। ये लो, यहाँ पे देखना, एक तो मैंने लगाया है संधारित्र कैपेसिटर, ये सी, और एक मैंने लगाया यहाँ पे परिरक्त्व, या, या आप इसको कह सकते हैं कुंडली लगाई मैंने। ये देखो एल सी सर्किट बन गया, इसमें एक तो एल है एक सी है, इसको अपन बोलते हैं एल सी सर्किट। इस एल सी सर्किट को मैं देखो नीचे एक डायोड के साथ लगा, सॉरी ट्रांजिस्टर के साथ लगा रहा हूँ, और जो ट्रांजिस्टर है ना ये है उभयनिष्ठ उत्सर्जक ट्रांजिस्टर, और एनपीएन ले रहा हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक और कुंडली लूंगा, तो ये दो दूसरी कुंडली है मेरी, इसको मैंने यहाँ पे लगाया और इसको इस ट्रांजिस्टर के आधार के साथ मैंने जोड़ा। देखना, समझते हुए चलना, वास्तव में बहुत आसान है, ये पूरा का पूरा टॉपिक बहुत आसान है। तो ये देखना अपना परिपथ बनके तैयार हो गया। इसको मैं एल डैश नाम देता हूँ, ये इससे अनन्य प्रेरण लेगी। अभी अपन बात करेंगे पूरी प्रक्रिया कैसे इसकी काम करती है। देखो ये अपना सी आ गया तो उसको सी डैश नाम दे दूँ। यहाँ पे देखो ये इसके आधार पे लगा हुआ है तो उसको मैं सी ई नाम दे रहा हूँ, यानी आधार के ऊपर लगा हुआ है। ये अपना प्रतिरोध देखो, यहाँ पे भी एक प्रतिरोध, इसको आर वन नाम दे रहा हूँ, इस वाले को are to नाम दे रहा हूँ, इस वाले को चूंकि उत्सर्जक पे लगा हुआ है इसलिए इसको आर ई नाम दे रहा हूँ। ये जो हमारी बैटरी है ये देखो इसके ट्रांजिस्टर के संग्राहक के साथ में जुड़ी है तो उसको मैं वी सी सी नाम दे सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये प्लस ये माइनस, इसमें ऐसे बहेगी धारा आई सी। अब देखो इसको समझाता हूँ, बहुत ही आसान सी बात है। क्या देखो हमने क्या किया कि एक एलसी परिपथ को एक ट्रांजिस्टर के संग्राहक पर जोड़ा, ठीक है। इसके पास एक दूसरी कुंडली अपन ने रखी एल डैश। अनन्य प्रेरण के कारण क्या होगा, इसमें प्रेरित धारा बहेगी, उस प्रेरित धारा को अपन निवेश करा रहे हैं इस ट्रांजिस्टर के आधार में। आपको पता है भी जब अपन ट्रांजिस्टर के उभयनिष्ठ आधार, सॉरी उभयनिष्ठ उत्सर्जक अभिविन्यास को काम में लेते हैं तो अपन आधार के अंदर निवेश कराते हैं, तो इससे अपन को जो धारा लाभ है, वोल्ट लाभ है, शक्ति लाभ है, तीनों अपन को प्राप्त होते हैं। तो यहाँ से देखो इसका प्रवर्धन हुआ, प्रवर्धन होने के बाद फिर से बैटरी के पास धारा जाएगी और ये बैटरी, इसकी जो बैटरी खुद की वो वापस किसको देगी, इस एलसी परिपथ को करंट दे देगी, यानी लगातार इसकी तो देखो सप्लाई होती रहेगी। अब ये बाकी जो चीजें लगाई वो क्या कमाई भाई, प्रतिरोध आर वन are to क्या करते हैं, इसको आधार जो है ना इसको आवश्यक बाइसिंग प्रदान करते हैं। जो आपका संधारित्र सी डैश और सी ई है ना, ये अवांछित पुनर्निवेश को इस परिपथ में आने से रोकते हैं, ठीक है। अब देखो ये जो परिपथ है लगातार निरंतर काम करता रहता है, अपन इसको कोई भी प्रत्यावर्तक वोल्टता इसके अंदर निवेश नहीं करवा रहे, लेकिन फिर भी इस आउटपुट के अंदर ये जो बिंदु और ये जो बिंदु है, इन आउटपुट के अंदर अपन को आवश्यक आवृत्ति की जो प्रत्यावर्ती वोल्टता है वो फिर भी अपन को मिलती रहती है। और वो कहाँ से मिलती है भाई, ये जो एलसी परिपथ है ना इसके अंदर लगातार देखो ये आपकी बैटरी संधारित्र को चार्ज कर देगी। इसकी चार्जिंग से ये देखो जब डिस्चार्ज होगा तो इस कुंडली के अंदर क्या होगा, प्रेरित विद्युत वाहक बल आएगा या इसके चारों फ्लक्स उत्पन्न होगा, उससे अन्योन्य प्रेरण के कारण वाली कुंडली के अंदर क्या होगी, धारा प्रेरित होगी और धारा प्रेरित होने के कारण लगातार इस परिपथ के अंदर देखो धारा प्रवाहित होती रहेगी और अपन को यहाँ पे आउटपुट के अंदर जो आउटपुट सिग्नल है वो आवश्यक आवृत्ति की प्रतिवर्ती धारा वो लगातार मिलती रहती है। ये अपना पूरा का पूरा एलसी सर्किट है दोलित्र के रूप में, ठीक है, बहुत आसान सी बात है। आगे चलते हैं, एंड नॉर तथा एंड सॉरी एंड नॉर तथा नान गेट के प्रतीक चिन्ह और सत्यमान सारणी बनाओ, ठीक है। देखो बहुत ही आसान सी बात है, आपसे पूछा एक तो एंड गेट, एक आपसे पूछा है नॉर गेट और एक आपसे पूछा है नान गेट। इनके देखो एक तो अपन को बनाने प्रतीक चिन्ह, एक अपन को बनाने इनके सत्यमान सारणी। देखो सबसे पहले अपन बात करते हैं एंड गेट की। देखो एंड गेट का तो प्रतीक आपको भाई सीधा सीधा ध्यान होना चाहिए। कैसे, देखो लास्ट में डी आ रहा है तो एंड गेट का जो प्रतीक चिन्ह होगा ना वो एक डी की तरह है। ये लो एक डी मैंने बना दिया। एंड गेट में आपको सबको पता है भाई दो निवेशी होते हैं, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, जहाँ पे अपन इनपुट करवाते हैं। इसको ए नाम दे रहा हूँ, इसको बी नाम दे रहा हूँ, और एक इसका होता है, इसको मैं वाई नाम दे देता हूँ। देखो आपको पता है एंड गेट के अंदर क्या होता है, इस वाई का मान जो एंड संक्रिया होती है वो आपकी होती है ए डॉट बी, ठीक है, ये आपकी संक्रिया होती है। तो ये तो आपका आ गया एंड गेट। अब इसके लिए सत्यमान सारणी बनानी है। देखो कितनी आसान है सत्यमान सारणी बनाना। ये देखो यहाँ पे मैं एक टेबल बनाता हूँ, इसको सत्यमान सारणी या ट्रुथ टेबल अपन बोलते हैं। ट्रुथ टेबल में क्या होता है, देखो अपन दो बातें करते हैं। एक तो मैं बात करता हूँ इनपुट की, मैं आपको देखो सारणी बनाना सिखा रहा हूँ। एक मैं बात करता हूँ आउटपुट की, ठीक है, ये दो बातें अपन करते हैं। अब देखो इनपुट के अंदर यहाँ पे आपके पास दो चीजें हैं, मैं इसको पूरी लाइन बना देता हूँ। देखो इनपुट में दो चीजें कौन कौन सी, देखो इधर एक तो ए है एक बी है, है ना, ये आपके इनपुट। आउटपुट में खाली कौन आपके पास वाई है, और वाई का मान कैसे प्राप्त होगा, ए डॉट बी से अपन को प्राप्त होगा। ए एंड बी, इसको ए एंड बी अपन पढ़ेंगे, ए एंड बी से अपन को प्राप्त होगा। अब देखना ए का मान मैं यहाँ पे जीरो वन रख सकता हूँ, बी का मान जीरो या वन रख सकता हूँ, उससे अपन को आउटपुट में क्या मिलेगा, बहुत आसान सी बात है। अगर मेरे प्यारे साथियों मैं ए का मान रखता हूँ जीरो, बी का मान भी रखता हूँ जीरो, तो मुझे जब ये जीरो होगा ये जीरो होगा तो मुझे यहाँ पे भी देखो जीरो डॉट जीरो या जीरो और एंड जीरो क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। इसके बाद मैं इसको वन रखता हूँ, इसको जीरो रखता हूँ, तो भी मुझे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। इसके बाद इसको जीरो है, इसको वन रख लूँ कोई दिक्कत नहीं। देखो एक तरह से इसको गुणा की संक्रिया मानते हुए आप चलो तो देखो कितना मिलेगा मुझे, यहाँ पे भी जीरो। लेकिन मैं इसको भी वन रखता हूँ, इसको भी वन पे रखता हूँ, तो मुझे आउटपुट हमेशा वन मिलेगा। तो ये क्या है, आपके एंड गेट के लिए सत्यमान सारणी ट्रुथ टेबल बन चुके हैं। तो अब देखो अपन चर्चा करते हैं हमारे अगले गेट की। अब देखो अगला गेट क्या है हमारा, नोर गेट। तो नोर गेट के अंदर आपको देखो और दिख रहा है, यानी एक तो और गेट है, इस और गेट के आगे आपने एक नोट गेट और लगाया है ना, बहुत सिंपल सा। इसका देखना प्रतीक, ये आपके और गेट का प्रतीक चिन्ह तो होता है ऐसा, आप लोगों ने सभी ने देखा है। ये आपका इनपुट होता है ए बी, ये दो इनपुट है, ये आपका आउटपुट होता है। अब चूंकि अपन ने इसका एक नोट गेट और लगाया तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, नोट गेट के प्रतीक के तौर पे यहाँ पे एक ओ और बना दूंगा, है ना, छोटा सा राउंड बना दूंगा, यहाँ पे अपन को आउटपुट मिलेगा। अब देखना इसकी जो आउटपुट संक्रिया होगी, यानी वाई का मान किसके बराबर होगा, भाई जब आप और गेट की बात करते हो तो और गेट का आपको आउटपुट क्या मिलता है, ए और बी अगर निवेशी होते हैं ना तो आपको आउटपुट ये मिलता ए और बी, इसको प्लस के निशान को अपन और पढ़ते हैं, ठीक है। अगर ये नोट गेट नहीं लगा होता तो अपन को ये मिलता, लेकिन चूंकि नोट गेट लगा हुआ है तो नोट गेट का काम तो जो अपन को मिलता है उसका व्युत्क्रम करना होता है, उसको उल्टा करना होता है, तो उल्टे के लिए अपन इसके ऊपर लगा देंगे बार। बहुत सिंपल सी बात है। देखो इसकी सत्यमान सारणी बनाते कितनी आसान है। ट्रुथ टेबल मैं आपके लिए बना रहा हूँ। यहाँ पे पहले तो अपन लिखेंगे इनपुट के लिए, जो आपका इनपुट सिग्नल है वो क्या है, और फिर अपन लिखेंगे, बात करेंगे आउटपुट के लिए, जो आपको आउटपुट मिल रहा है वो क्या है। देखो इनपुट के अंदर अपने पास दो ऑप्शन है, एक तो ए और दूसरा बी, और आउटपुट के अंदर अपने को वाई मिलेगा, और वाई क्या होगा, ए और बी का व्युत्क्रम होगा, सिंपल सी बात है। अब देखो जब मैं ए का मान एक रखता हूँ, बी का मान, सॉरी ए का मान जीरो रखता हूँ, बी का मान भी जीरो रखता हूँ, तो बताना भाई जीरो प्लस जीरो मान लो, जीरो प्लस जीरो जीरो आता है, जीरो का उल्टा करना अपन को बाहर लेके आनी है, यानी अपने पास संकेत तो दो ही होते हैं, या तो जीरो होता है या एक होता है, तो जीरो का उल्टा एक होगा और एक का उल्टा जीरो होगा, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। तो यहाँ पे अपन को आउटपुट क्या मिलेगा, वन मिलेगा। जब मैं इसका मान जीरो और इसका मान वन करता हूँ, देखना इसका मान जीरो इसका मान वन है, तो मुझे आउटपुट क्या मिलना चाहिए भाई, जीरो प्लस वन वन होता है, लेकिन वन का करूंगा बार तो वन का बार मिलेगा जीरो, तो यहाँ पे आउटपुट मुझे मिलेगा जीरो। वैसे ही मैं अगर इसका मान वन कर दूं, इसका मान जीरो कर दूं, इसका मान वन है इसका मान जीरो, तो इसका आउटपुट मुझे मिलेगा one plus zero zero, zero का व्युत्क्रम मैं कर दूंगा, बार लगा दूं तो मुझे क्या मिलेगा यहाँ पे, सॉरी जीरो प्लस वन है ना, जीरो प्लस वन का मुझे आउटपुट वन मिलेगा, और वन का मैं जब बार करता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। बिल्कुल सिंपल सी बात है। आगे बढ़ते हैं, जब मैं दोनों की वैल्यू को वन वन कर दूंगा तो देखना वन प्लस वन टू नहीं कर देना इसको, वन प्लस वन वन ही रहेगा यहाँ पे ना, टू तो होता ही नहीं, खाली दो ही अपने पास डिजिट होता है, तो वन प्लस वन वन होगा। अब वन का मुझे करना है बार, जब मैं इसका बार कर दूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। तो ये क्या बन गया आपके लिए नोर गेट की सत्यमान सारणी। बहुत ही आसान सी, फटाफट से नान गेट की ओर बात कर लेते हैं। उधर बना देता हूँ, चलो नान गेट को, और इसकी जो सारणी है वो इधर बना दूंगा। इसको मैंने इधर कुछ भी नहीं बना था क्या, तो अभी अपने वन वन रखा ना, तो यहाँ पे वन और यहाँ पे वन ऐसे रख के वहाँ पे अपन को जीरो मिलेगा। नान गेट का देखो मैं डायग्राम इधर बना रहा हूँ, देखो इसमें आपको सिंपल सा दिख रहा है, एंड गेट है, एंड के आगे आपने नोट गेट को जोड़ रखा है। अभी भी अपने देखो एंड गेट का प्रतीक बनाया था, मैंने कहा देखो एंड में लास्ट में डी आता तो देखो डी तो आएगा ही आएगा, ये तो आपका है एंड गेट ए बी। इसका जो आउटपुट होता है उससे जस्ट पहले अपन ने नोट गेट लगाने के लिए आगे एक सर्किल और बना दिया। अब इसकी देखना संक्रिया क्या बनेगी भाई, वाई बराबर, इसको अपन बूलीय व्यंजक भी बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो क्या बनेगी भाई, ए एंड बी, इसका कर देंगे अपन बार, ये तो होगा उल्टा होगा इसका। अब देखना मैं इसके लिए यहाँ पे आउटपुट लेता हूँ। अब ये जो है ना टेबल, मैं उसके लिए नॉन गेट के लिए बना रहा हूँ। यहाँ पे मैंने इस संक्रिया को बदल के डॉट यहाँ पे लगा दिया, डॉट का मतलब क्या है, एंड है, ए एंड बी। अब देखना कितना आसान है, जब मैं इनपुट को जीरो जीरो रखूंगा तो भाई एंड गेट का तो आपको पता है भाई जीरो इंटू जीरो करेंगे तो जीरो आता है, और जीरो का बार करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा, तो अपन को आउटपुट मिलेगा वन। आगे देखना, जब मैं इसकी वैल्यू को वन करता हूँ, इसकी वैल्यू को जीरो करता हूँ, या जैसे इसके अकॉर्डिंग चले तो देखो पहले अपने इसको जीरो ले रखा है, इसको जीरो किया, इसको वन किया, तो zero into one, zero multiply by one zero होता है, जीरो का अपन बार करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा, सिंपल सी बात। जब मैं इसको वन रखता हूँ, इसको जीरो करता हूँ, तो वही जीरो इंटू वन जीरो जाएगा, और जीरो की बार करूंगा वन आ जाएगा, ठीक है। उसको एक बार आप इंटू मान सकते हो, लेकिन उसको पढ़ें क्या, ए एंड भी अपन पढ़ते हैं। फिर लास्ट में देखो अपन बात करते हैं कि अगर इसको भी मैं वन कर दूं, उसको भी वन कर दूं, तो वन इंटू वन वन आता है, वन का अपन बार करेंगे तो क्या आएगा, जीरो आएगा। तो ये किसकी ट्रूथ टेबल होगी आपके नॉन गेट के लिए। सिंपल सिंपल सी बात है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। आगे बढ़ते हैं, देखना अगला आपका प्रश्न है, डायोड को अग्र बायस और पश्च बायस में जोड़ने पर अवक्षय परत पर क्या प्रभाव पड़ता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पीएन संधि डायोड के अग्र और पश्च विलाक्षणिक वक्र बनाइए, कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखो सिंपल सी बात है, जब डायोड को अग्र बायस में जोड़ते हैं तो बहुसंख्यक आवेश वाहक संधि क्षेत्र को पार करते हैं, जिससे अवक्षय परत की चौड़ाई घटती है। जब अवक्षय परत की चौड़ाई घटती है तब चालकता के मान में वृद्धि होती है। ये तो बात होगी अग्र बायस की। अब पश्च बायस की बात करते हैं। जब डायोड को पश्च अभिनति में या पश्च बायस में जोड़ते हैं तो अल्पसंख्यक आवेश वाहक संधि क्षेत्र को पार करते हैं, जिससे संधि की चौड़ाई बढ़ जाती है, इससे चालकता घट जाती है, जिससे जो आपका डायोड है वो कुचालक की भांति व्यवहार करने लगता है। सिंपल सी बात है। अवक्षय परत की चौड़ाई क्या बराबर अपने बता दिया। फिर इसने पूछा अभिलाक्षणिक वक्र, तो भाई सिंपल सी बात है, अग्र अभिलाक्षणिक वक्र किसको बोलेंगे कि अग्र बायस में डायोड पर आरोपित विभव तथा धार प्रवाहित धारा के मान में खींचा गया जो वक्र होता है वो डायोड का अग्र अभिलाक्षणिक वक्र कहलाता है। इसको अपन ऐसे खींचेंगे, देखो मैं मान लो पूरे वक्र को एक साथ ही खींच रहा हूँ, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। देखो एक तरफ तो मैं ले रहा हूँ वी को यानी वोल्टेज को, एक तरफ मैं ले रहा हूँ धारा को। ध्यान रखना अग्र बायस में जब डायोड से अपन धारा प्राप्त करें तो वो होगी मिली एम्पेयर में, ये जो धारा आई है ना ये होगी अपने मिली एम्पेयर के अंदर। और जब मैं पश्च बायस की बात करूंगा तो पश्च बायस के अंदर हमारे पास जो धारा होगी, पश्च बायस को मैं नीचे ले रहा हूँ, ये जो आई होगी ये होगी अपनी माइक्रो एम्पेयर में। क्यों, आपको सबको पता है पश्च बायस में डायोड लगभग कुचालक की भांति व्यवहार करता है और इधर भी हमारा क्या है वोल्टेज चलता है। अब देखो अग्र बायस की बात करें तो अग्र बायस का ग्राफ अपन को देखो कुछ इस प्रकार का प्राप्त हुआ। फिर प्रारंभ में तो धारा का मान अपन को बढ़ा हुआ दिखा, लेकिन एक विभव ऐसा आया यहाँ पे चलने के बाद कि भाई धारा का जो मान है वो एकदम से नियत हो गया, धारा एकाएक चरघातांकी रूप से बढ़ गई। यहाँ पे देखना मेरे प्यारे साथियों, ये जो वोल्टेज है ना, इस वोल्टेज को अपन बोलते हैं नी वोल्टेज। क्या बोलते हैं? के एन डबल ई, नी वोल्टेज इसको अपन बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब देखना पश्च बायस की बात करता हूँ। जब मैं डायोड को पश्च बायस में जोड़कर इस पर आरोपित विभव और इसके द्वारा इसके अंदर से प्रवाहित धारा के माध्यम ग्राफ खींचता हूँ तो वो जो ग्राफ होता है उसको मैं बोलूँगा निर्गत अभिलाक्षणिक वक्र। ठीक है, तो देखना ये ग्राफ मुझे कुछ इस प्रकार का प्राप्त होता है, ऐसे। इसके माने में भी क्या होता है, देखो पहले तो क्या होता है धीरे धीरे वृद्धि होती है, लेकिन बाद में अचरघातांकी रूप से अचानक से बढ़ जाता है। जिस बिंदु पर देखो धारा का मान आपको एकदम से हाईएस्ट मिल रहा है, लगातार एकदम अचानक ही बढ़ गया, इस विभव को हम लोग बोलते हैं निरोधी विभव। ठीक है, सिंपल सिंपल सी बातें थी, नॉर्मल दो चार बातें अपन ने करी वो है। ठीक है, इसको भंजक वोल्टता भी बोलते हैं, भंजन वोल्टता, वो है नी वोल्टता, ये है भंजन वोल्टता। बढ़ते हैं आगे। अब देखना हमारा जो अगला ग्यारहवां प्रश्न वो कहता है कि धारा लाभ और वोल्टता लाभ से क्या आशय है, अल्फा व बीटा में संबंध स्थापित कर दो। कितना आसान सा प्रश्न है भाई। धारा लाभ या वोल्टता लाभ किसको कहेंगे? बहुत सिंपल सी बात भाषा के अंदर अपन बात करते हैं। लाभ अपन को कब होता है भाई? अपन कुछ चीज इन्वेस्ट करें, बदले में अपन को उससे ज्यादा चीज मिले, उसको तो लाभ कहेंगे। अब अपने परिपथ में क्या होता है कि अपन मान लो इस उभयनिष्ठ आधार या उभयनिष्ठ संग्राहक जो भी अभिविन्यास है उसमें अपन कुछ धारा निवेश करवाई, आउटपुट के अंदर अपन को जो धारा मिली अगर वो ज्यादा है तो उसको अपन लाभ बोलेंगे। तो वहां से अपने फॉर्मूला निकाल लिया। अपन कहते हैं निर्गत धारा तथा निवेशी धारा के अनुपात को धारा आ, लाभ कहते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात। ऐसी वोल्टता के लिए निर्गत वोल्टता तथा निवेशी वोल्टता के अनुपात को हम क्या कह देंगे, वोल्टता लाभ कहते हैं। सिंपल सी बात। अब आपसे पूछा देखो अल्फा और बीटा में संबंध स्थापित करना, सबसे पहले तो पता होना चाहिए अल्फा और बीटा है क्या। तो देखो ये अल्फा है, ये बीटा है, क्या होते हैं अल्फा बीटा? भाई अल्फा बीटा है जब आपका उभयनिष्ठ आधार अभिविन्यास है उस समय धारा लाभ का मान, बीटा है आपका उभयनिष्ठ उत्सर्जक अभिविन्यास में धारा लाभ का मान। इसका देखो मान आप सबको पता होना चाहिए, इसका मान अपन लिखते हैं डेल आई सी यानी निर्गत धारा, निर्गत धारा आई सी होती है अपनी बटा निवेशी धारा। जब अपन उभयनिष्ठ आधार सॉरी उभयनिष्ठ आधार अभिविन्यास की बात करें तो हमारी जो निवेशी धारा होती है वो होती है आई ई, ये तो हमारी है निवेशी धारा, निर्गत धारा बटा निवेशी धारा के अनुपात को अपन धारा परिवर्तन गुणांक कहते हैं, अल्फा हो गया। ऐसी बीटा के लिए जो निर्गत धारा होती है वो तो आईसी होती है और जो निवेशी धारा होती है वो होती है आईबी। आई अपन ने पढ़ रखा है डिटेल से, अपन ने पढ़ रखा है ना इसके चैप्टर की वीडियो के अंदर।
तो ये अपन को पता है। तो आप शुरुआत यहीं से करोगे, उसको समीकरण नंबर एक दे दोगे। जब अपन एग्जाम में करेंगे तो उसकी शुरुआत अपन यहीं से करेंगे। फिर आपको देखो ध्यान रखना है, ट्रांजिस्टर के लिए एक समीकरण होता है, बहुत सिंपल सी है। चूंकि हम जानते हैं आई ई बराबर I B plus I C, simple सी बात है। पूरे समीकरण में आई सी का भाग दे दो, कुछ नहीं करना, कोई झोड़ ही नहीं है इसमें। देखो मैं आई सी का भाग देता हूँ तो आई ई बटा आई सी बराबर आई बी बटा आई सी, और इधर देखो आई सी बटा आई सी करो एक ही आएगा, तो इसको मैं सीधा एक लिख रहा हूँ, ज़्यादा आपको स्टेप नहीं बढ़ानी। अब देखो आई ई बटा आई सी, कहीं पे कुछ आपको यहाँ पे दिख रहा है कैसा? अच्छा आप इसके आगे डेल लगा सकते हो भी चाहो तो ना, आप इसके आगे डेल लगा देना, समीकरण के आगे कुछ भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डेल लगा देना ताकि आपको ऊपर वाले से मान जो वो मैच हो जाए। ये लो, मैंने कुछ भी नहीं किया कि डेल डेल सबके लगाया, डेल मतलब परिवर्तन है। अब देखो डेल आई ई बटा डेल आई सी, देखो डेल आई ई बटा डेल आई सी आपको दिख रहा है, लेकिन उल्टा दिख रहा है, कोई बात नहीं पलट देंगे। जब मैं इसको पलटूंगा तो इधर वाली राशि पलटेगी, यानी जो अल्फा एक बटा अल्फा बन जाएगा, यानी इसका मान मैं क्या लिख सकता हूँ, एक बटा अल्फा बराबर। देखना अब यहाँ पे आई बी बटा आई सी, देखना आई बी बटा आई सी आपको यहाँ पे दिख रहा है, इसको पलटना पड़ेगा, इसको पलटूंगा तो ये भी एक बटा बीटा बन जाएगा, तो इसको मैंने लिखा एक बटा बीटा प्लस वन, सिंपल सी बात। अब देखो एग्जाम में आपसे मान लो कि सीधा अगर इतने बोला कि अल्फा बीटा में संबंध स्थापित करो तो, तो आप कैसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मान लो अगर आपसे ये बोल दे कि आप सिद्ध कर दो कि बीटा बराबर alpha upon one plus alpha, इसको सिद्ध कर दो आप, तो आप क्या करोगे? और अगर आपको अल्फा बराबर पूछ ले कि अल्फा बराबर beta upon one minus beta हो तो उसको सिद्ध कर दो, वो कैसे करेंगे? वो यहीं से सिद्ध करेंगे। इसलिए मैं इसको देखो समीकरण दो नाम दे रहा हूँ, ये अपने काम आएगी। क्यों काम आएगी अभी बताता हूँ। यहाँ से आप मान लो अल्फा का मान निकालना चाहते हो तो कुछ नहीं करना, देखो यहाँ पे कैलकुलेशन करो तो ये वन अपॉन अल्फा बराबर देखो आप नीचे लघुत्तम लेना, लघुत्तम आएगा बीटा, तो ये क्या बन गया वन प्लस बीटा। अब आपको अल्फा का मान निकालना तो ये तो एक बटा अल्फा का ना, इसको पलट देंगे तो अल्फा का जाएगा, इसको पलटोगे तो इसको भी पलटना पड़ेगा, तो अल्फा बराबर अपने पास बनेगा beta upon one plus beta. ठीक है, ये आ गया आपके अल्फा का मान, सिंपल। अच्छा सॉरी, यहाँ पे भी माइनस है, यहाँ पे ना माइनस आएगा, माफ करना, यहाँ पे माइनस है। देखो ये तो आ गया अल्फा का मान। अगर आपसे अल्फा बराबर सिद्ध करवाए तब तो अपन इसको ऐसे सिद्ध कर सकते हैं। अगर मेरे वैसे साथी आपको इसको बीटा बराबर सिद्ध करवाए तो क्या करना है, इसी समीकरण दो को काम में लेना है। अब यहाँ से आपको बीटा के लिए मान निकालना है तो आप बीटा वाले को एक तरफ रखोगे, इस एक को इधर भेज देना, तो देखना क्या बनेगा, एक बटा बीटा बराबर one upon alpha minus one. ठीक है, लघुत्तम लेना, एक बटा बीटा बराबर यहाँ पे आप लघुत्तम लोगे तो अल्फा आ गया और वन माइनस अल्फा बनेगा। आप इसको पलट दो, बीटा का मान आ जाएगा। देखना बीटा बराबर क्या बनेगा, alpha upon one minus alpha. ये लो आपके पास आ गया बीटा का मान, वो आ गया। अब अगर आपसे एग्जाम में मान लो अल्फा बराबर ये सिद्ध करवाए तब तो आपको इस समीकरण से सीधा एक बटा अल्फा का मान निकाल के लघुत्तम लेके सोल्व करना। अगर आपसे ये चीज़ सिद्ध करवाए तो आपको क्या करना है, इस समीकरण दो से फिर आपको ये ऊपर वाला ये नहीं करना, फिर आपको यहीं से स्टार्ट करना। भी आपको बीटा के बराबर पूछा तो यहाँ से आप बीटा का मान निकालना चाहोगे, अल्फा के बराबर पूछे तो आपको यहाँ से अल्फा का मान निकालो, सीधा सीधा आपको उत्तर आएगा। ठीक है, बहुत सिंपल सिंपल सी बात है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। आगे देखना, आगे आपसे प्रश्न पूछा है कि जेनर भंजन और एवलांच भंजन में क्या अंतर है। भाई देखो बहुत सिंपल सी बात है, जब जेनर भंजन की बात बता रहा हूँ, जब हम पश्च वोल्टता के मान को बढ़ाते हैं ना, तो अल्पसंख्यक आवेश वाहक जो है वो संधि क्षेत्र को पार करके जाते हैं और ये अल्पसंख्यक आवेश वाहक इतना भयंकर तीव्र वेग प्राप्त कर लेते हैं कि ये संधि क्षेत्र के सहसंयोजी बंधों को तोड़ देते हैं। अब जब सहसंयोजी बंध के इलेक्ट्रॉन और होल मुक्त होंगे तो आपको पता आवेश वाहक उपलब्ध हो गए, तो धारा के मान में एकाएक वृद्धि हो जाती है। इस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं जेनर भंजन। ठीक है, कब होती है? जब पश्च बायस के अंदर जो आपके अल्पसंख्यक आवेश वाहक है वो तीव्र वेग प्राप्त करके संधि क्षेत्र को पार करते हैं, तो वहां के जो सहसंयोजी बंधों को तोड़ देते हैं ना, तो इस कारण से जो धारा उत्पन्न होती है उसको या इस प्रक्रिया को अपन क्या बोले, जेनर भंजन बोले। दूसरा आपसे इसी के अंदर पूछा एवलांच भंजन। देखो एवलांच भंजन के अंदर क्या होता है कि जब अपन संधि क्षेत्र में प्रबल विद्युत क्षेत्र आरोपित करते हैं तो उस प्रबल विद्युत क्षेत्र के कारण जो सहसंयोजी बंध है उनके इलेक्ट्रॉनों को इतनी ऊर्जा मिल जाती है कि वो अपने बंधों को तोड़कर बाहर निकल जाते हैं। तो मुक्त इलेक्ट्रॉन भी आ गए और वहां पर होल्स भी बन गए, तो आवेश वाहक उपलब्ध हो जाने के कारण वहां पर धारा के मान में एकाएक वृद्धि हो जाती है। तो इस घटना को अपन बोलते हैं एवलांच भंजन। ठीक है, आगे देखना हमारा अगला प्रश्न है, एनपीएन संधि ट्रांजिस्टर के उभयनिष्ठ उत्सर्जक विन्यास के लिए निवेशित तथा निर्गत अभिलाक्षणिक वक्र बनाइए। ये प्रश्न मैं आपको यहाँ पे नहीं करवाऊंगा। देखो मैंने आपको क्यों नहीं करवा रहा, आपको इस चैप्टर की जो मैंने क्लासेस की वीडियो दी थी उन वीडियोस के अंदर मैंने इसको डिटेल से बता रखा, काफ़ी you know बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा, बिना मतलब में कोई करने वाली सार वाली बात है नहीं। मैंने आपको वहाँ पर बहुत अच्छे से बता रखा है। मुझे लगता है कि वहाँ पे मैंने जितना अच्छे से बताया शायद मैं उतना अच्छे से अभी प्रश्नों के माध्यम से नहीं बता पाऊँ, वहाँ पे मैंने बहुत अच्छे से बता रखा, आपको वहाँ पे इसको देखना। आगे देखना प्रवर्धक क्या होता है, ट्रांजिस्टर के उभयनिष्ठ उत्सर्जक प्रवर्धक का नामांकित चित्र बनाइए। बहुत आसान सी बात है, प्रवर्धक किसे कहते हैं कि जिसमें हमें धारा लाभ, वोल्टता लाभ, शक्ति लाभ तीनों मिल जाए उसको अपन प्रवर्धक बोलते हैं। जब अपन कोई परिपथ के अंदर संकेत को निवेश करवाते हैं तो निवेशी संकेत के बदले अपन को जो निर्गत संकेत है वो उच्च तीव्रता, उच्च आवृत्ति, उच्च आयाम का यदि अपन को प्राप्त होता है तो उसको अपन क्या बोलते हैं, प्रवर्धन। इस प्रक्रिया को अपन प्रवर्धन बोलते हैं। या हम कह सकते हैं कि निम्न संकेतों को उच्च संकेतों में बदलने की प्रक्रिया को प्रवर्धन कहते हैं। जिस युक्ति द्वारा एक घटना संपन्न होती है उसे प्रवर्धक कहते हैं। बहुत सिंपल सी बात है। एम्पलीफायर आप लोग देखते हो कि आपके मोबाइल फोन से जो गाने आप लोग बजाते हो तो जब आप इसके हेडफोन जैक के अंदर जो आप मान लो पिन लगाते हो, अगर आप उस पिन के साथ में डायरेक्ट बड़े वाले स्पीकर को जोड़ोगे तो स्पीकर बजेगा तो सही, लेकिन बहुत ही मामूली मामूली आवाज़ आएगी, आपको कान के पास उसको टच करना पड़ेगा। लेकिन जब अपन मान लो शादियों के अंदर डीजे पे डांस करते हैं तो डीजे में वो बड़े वाले स्पीकर इतनी भयंकर साउंड प्रोड्यूस करते हैं और उसकी जो आप गाने का इनपुट उसको किससे करवा रहे हो, आप मोबाइल फोन की पिन से करवा रहे हो, तो जो मोबाइल फोन की पिन अकेले नहीं बजा पा रहे थे स्पीकर को, अपन ने केवल उसके साथ एक बड़ी सारी मशीन जोड़ दी। उस मशीन के जरिए जब अपन ने मोबाइल को और स्पीकर को जोड़ा तो स्पीकर बहुत तेजी से काम करे। ये जो आपकी मशीन थी ना, इस मशीन का नाम है एम्पलीफायर, प्रवर्धक। तो प्रवर्धक क्या होता है, आपके मोबाइल फोन ने निम्न आयाम के संकेत दिए थे या निम्न जो तीव्रता थी आपके संकेतों की बहुत ही कम थी, इस मशीन ने क्या किया उसको उच्च तीव्रता के संकेतों के अंदर बदल दिया और आपके बड़े वाले जो स्पीकर है वो बहुत तेज साउंड के अंदर आवाज़ को प्रोड्यूस करने लगे। ये प्रवर्धक होता है। इसके आगे देखो मैंने पूछा ट्रांजिस्टर के उभयनिष्ठ उत्सर्जक प्रवर्धक को नामांकित चित्र द्वारा समझाओ, ये भी मैंने आपको देखो वीडियो के अंदर समझा रखा है, इसको मैं यहाँ पे नहीं कराऊंगा। आगे चलते देखना अगला प्रश्न, दिष्ट कार्य किसे कहते हैं, यह डायोड के किस गुण पर कार्य करता है। दिष्ट कार्य किसे कहेंगे, प्रत्यावर्ती धारा या वोल्टता को दिष्ट धारा या वोल्टता में बदलने की प्रक्रिया को दिष्टकरण कहते हैं। जिस युक्ति द्वारा यह घटना संपन्न होती है उसे दिष्टकारी कहते हैं।
फिर आपसे देखो इसके अंदर पूछा ये डायोड के किस गुण पर कार्य करता है, यह डायोड के एक दिशिक धारा प्रवाह के गुण पर कार्य करता है। बहुत महत्वपूर्ण बात है, डायोड का ये गुण है एक दिशिक धारा प्रवाह का गुण, तो ये इस पर काम करता है। उसके बाद आपसे पूछा पूर्ण तरंग दृष्टकारी का नामांकित चित्र बना दो, भी बहुत आसान सा वैसे तो मैं आपको देखो शॉर्ट में यहाँ पे बता दूंगा, लेकिन चूंकि मैंने आपको बताया कि मैंने वहाँ पे आपको पूरा समझा रखा है तो वहाँ पे आप इसको देखें, वहाँ पे आप इसको समझें, बहुत अच्छा रहेगा। हालांकि ये तो देखो मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा क्योंकि ये ज़्यादा कोई बड़ा है नहीं, तो बहुत सिंपल सी भाषा के अंदर अपन बात करते हैं। देखो मान लो कि ये अपने पास कोई प्रत्यावर्ती धारा का स्रोत है, इसके साथ अपन एक ट्रांसफार्मर को जोड़ा, तो ये जो ट्रांसफार्मर ये तो क्या कर देगा भाई, जो ज़्यादा वोल्टता थी उसको कम वोल्टता के अंदर बदल देगा अगर अपचायी ट्रांसफार्मर है तो। अभी देखना ये तो आपका हो गया ट्रांसफार्मर। आपसे क्या पूछा, अर्ध तरंग दृष्टिकारी पूछा, पूर्ण तरंग दृष्टिकारी, पूर्ण तरंग दृष्टिकारी पूछा है। तो पूर्ण तरंग दृष्टिकारी जब आपसे पूछे ना, तब आप क्या करना कि बीच में यहाँ पे इसको ऐसे रख लेना, यहाँ से अपन एक वायर निकालेंगे इसके लिए, ठीक है। तो इसको तो मैं सीधा ले जाता हूँ और इनको मैं आपस में ऐसे अटैच कर देता हूँ, ये इसके ऊपर से है, आगे चल के भी अटैच कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अपन चूंकि देखो यहाँ पे डायोड जोड़ेंगे, मैं इसको थोड़ा सा आगे लेता हूँ, थोड़ा ज़्यादा सुंदर लगेगा डायग्राम, वरना ऐसे बच्चा सा लगेगा, है ना। तो अपन को बच्चे तो अच्छे लगते हैं, लेकिन यहाँ पे अपन बच्चों जैसा बिहेव नहीं करें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ये अपना देखो डायोड है, ये एक डायोड मैंने जोड़ दिया यहाँ पे, ठीक है। और ये आगे चल के इनको अपन को जोड़ना ही है, कोई वो ज़्यादा इसमें हेडेक वाली बात नहीं है, कोई आपको ना इसमें टेंशन नहीं। देखो कई बार क्या होता है अपन इसको ऐसे नीचे ले जाके दिखाते हैं, एक ही बात आप कैसे भी दिखा दो ना, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा खास। अब ये आपको यूँ नहीं लगेगा कि इसके ऊपर से जुड़ते हुए जा रहा है, तो मैं इसको ऐसे ऊपर से यूँ कर देता हूँ। एक वायर आप यहाँ से आउटपुट का निकाल लो, यहाँ पे कोई लोड प्रतिरोध आप जोड़ना चाहो तो ये अपना आर एल कोई लोड रेजिस्टेंस हो गया। इनके बीच में वी ओ, वी ओ का मतलब आउटपुट जो वोल्टेज है वो यहाँ पे है। ये अपने जो इनपुट कराया था वी आई, ये अपना वोल्टेज है। और ये यहाँ पे इन दोनों वायर्स के बीच में आप दिखाना चाहते हो तो जो सेकेंडरी कॉइल के बीच में वोल्टेज होता है वी एस से आप इसको दर्शा सकते हो, लेकिन उसकी जरूरत नहीं है। हमारा देखो डायोड डी वन है, हमारा डायोड डी टू है। यहाँ पे इस बिंदु को मैं नाम बी दे देता हूँ, इस बिंदु को नाम मैं ए दे देता हूँ। बहुत सिंपल सी बात है, ये इसका देखो डायग्राम का चित्र हो गया, कितना आसान है। यह है पूर्ण तरंग दिष्टकारी। ऐसा दिष्टकारी जो प्रत्यावर्ती धारा या वोल्टता की पूर्ण तरंग को दिष्ट धारा या वोल्टता की पूर्ण तरंग में बदल देता है, उसे हम क्या कहते हैं, या पूर्ण तरंग को किसमें दिष्ट धारा वोल्टता में बदल देता है, उसे अपन कहते हैं पूर्ण तरंग दिष्टकारी। जो आदि को बदलता है उसको अपन अर्ध तरंग दिष्टकारी कहेंगे। मैंने मतलब बहुत डिटेल से वहाँ पे बहुत अच्छे से आपको समझा रखा है, इसलिए मैं यहाँ पे आपको नहीं बता रहा, आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, वहाँ पे जाके देखें। और आप लोग यदि डिमांड करेंगे तो बिल्कुल मैं उस वीडियो की लिंक उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ताकि आपको ढूंढना भी नहीं पड़े। आगे चलते हैं। देखो अगला आपका प्रश्न है, चित्र में दिखाए गए लॉजिक गेट का नाम लिखिए तथा इसके लिए सत्यमान सारणी को बताएं। ये मैं देखो आपको भी बताता हूँ, ये अच्छा क्वेश्चन है और ऐसे प्रश्न जो है वो एग्जाम में आने की संभावना है। तो इसको देखो अपन कैसे सोल्व करें, थोड़ा सा इसको ध्यान से समझें, बहुत ही आसान सा है। सबसे पहले तो आप देखो इसके चित्र को बनाएं, देखो उसका चित्र मैं बनाता हूँ। यहाँ पे आपको कौन सा गेट दिख रहा है, अभी भी आपको मैंने बताया भी था। ये जो गेट है, इस गेट का तो नाम आपको अगर जनरली कोई पूछे तो ये है हमारा एंड गेट, ये भी हमारा इनपुट है। इसके आगे देखो इसने एक सर्कल बना रखा है, इसका मतलब कौन सा गेट बन गया, नैंड गेट बन गया। इसके जो आउटपुट है उस आउटपुट को अपन ने फिर से एक ऐसे ही नैंड गेट के अंदर इनपुट करवाया है। अब देखो यहाँ पे इसके दो इनपुट होते हैं, तो अपन ने वास्तव में क्या किया कि ऐसा कर दिया, यानी इसका जो आउटपुट था ना उसी को इसके दोनों वायर्स के अंदर या दोनों इनपुट के अंदर अपन ने डाला और यहाँ पे अपन को ये आउटपुट की वैल्यू वाई पूछ रहा है। देखो कितना आसान हो गया, मैं कह रहा हूँ वास्तव में बहुत आसान है, इसको देखो थोड़ा सा समझना। इसकी सत्यमान सारणी अपन बनाएंगे, उससे पहले देखो इसको थोड़ा सा समझते हैं। चलो सत्यमान सारणी को मैं यहाँ पे बना लेता हूँ ताकि अपन साथ साथ इसके अंदर मान भी रखते जाएंगे। सत्यमान सारणी वही, पहले अपन लिखते हैं इनपुट को, उसके बाद अपन लिखते हैं आउटपुट के अंदर क्या अपन को मिल रहा है उसको, उसके बाद देखो इसकी चर्चा करते हैं। इधर मैं लिख रहा हूँ एक्स, एक्स नहीं सॉरी ए, और इधर लिख रहा हूँ बी, ये लो। अब अपन बात करते हैं और वाई अपन को क्या मिलेगा उसकी बात करेंगे। एक बार खाली मैं इधर वाई लिख के छोड़ रहा हूँ, बहुत सिंपल सी बात है। देखो आपने मान लो इनपुट कराया ए और बी के अंदर जीरो जीरो, एक बार मैं इसकी बात करूँ जीरो जीरो अपन ने इनपुट कराया। आपको पता है अभी एंड गेट है, एंड गेट में जब दोनों जीरो होते हैं तो zero dot zero, AND gate का देखो संक्रिया ये होती है ए डॉट बी, ये एंड गेट की संक्रिया है ए एंड बी, इसको अपन पढ़ते हैं। तो ये भी जीरो ये भी जीरो, एक बार मान लो जीरो गुणा जीरो जीरो आएगा। उसके आगे देखो मैंने नोट गेट लगा रखा तो जीरो का उल्टा हो जाएगा, क्या बन जाएगा यहाँ पे वन बन जाएगा। ये देखो वन बन गया, तो यहाँ पे इस तार के अंदर कौन सा सिग्नल जा रहा है, वन जा रहा है। तो इस तार के अपने दो बाकी, तो इधर भी वन है इधर भी वन है, यानी अपन ने एक एंड गेट के अंदर इसके दोनों जो इनपुट है वो अपन ने वन वन दिए हैं। तो वन इंटू वन मान लो आप, तो कितना बनेगा, वन बनेगा, नहीं इसका आउटपुट तो क्या आएगा, वन आएगा। लेकिन इसके आगे अपन ने नोट गेट लगा दिया तो आउटपुट फिर से क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। तो जब अपन ने देखो जीरो जीरो इनपुट करवाया तो यहाँ पे अपन को आउटपुट क्या मिला, वाई का मान अपन को मिला जीरो। सिंपल सी बात है। जब मैं यहाँ पे मान लो ए की वैल्यू को वन कर देता हूँ, बी को मैं रखता हूँ जीरो, देखो वन गुणा जीरो, वन गुणा जीरो मान लो जीरो आएगा, इसके कारण तो जीरो, नोट गेट इसको वन बना देगा, उस वन को अपन देखो फिर से इनपुट करवा रहे हैं वन वन करके, तो यहाँ से जो आउटपुट आएगा वो आपको वन आएगा, उसको नोट गेट फिर से क्या बना देगा, जीरो बना देगा। ये लो जीरो बन गया, सिंपल सी बात। फिर मैंने मान लो कि ए के मान को तो वन कर दिया, सॉरी ए के मान को तो पहले वन ले लिया था, बी के मान को इस बार वन ले लेते हैं और ए के मान को अपन ने जीरो ले लिया। तो वही देखो zero into one, zero into one करेंगे जीरो आएगा, ये नोट गेट उसको वन बना देगा, वन अपन ने इनपुट कराया तो इसको इससे तो आउटपुट वन निकलेगा, लेकिन इसको फिर से क्या बना देगा, जीरो बना देगा। अब उनको आउटपुट क्या मिला, जीरो मिला। लास्ट में अपन बात करते हैं जब अपन दोनों की वैल्यू को वन वन कर दिया, देखो इसको भी मैंने वन कर दिया, इसको भी वन कर दिया, तो भाई जब एंड गेट के अंदर वन इंटू वन करते हैं तो इसका आउटपुट तो वन आता है, आगे नोट गेट इस वन को क्या बना देगा, जीरो बना देगा। फिर ये देखो जीरो अपन इनपुट करवा रहे हैं तो इस एंड गेट के अंदर जब जीरो गुणा जीरो होता है तो आउटपुट जीरो आता है, तो इससे आउटपुट जीरो निकला। ये नोट गेट क्या बना देगा, जीरो को वन बना देगा, यानी आपको आउटपुट क्या मिला, वन। एक बार गौर से देखना, ये संक्रिया आपको कुछ वैसे नहीं दिख रही है जैसे अपन किसी एंड गेट के लिए संक्रिया बनाते हैं। वास्तव में किसी एंड गेट की संक्रिया देखो ठीक इसी प्रकार की होती है। एंड गेट में जब दोनों निवेशी एक पर होते हैं ना, तभी जाके आपको आउटपुट एक मिलता है, और देखो आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो ये इतना बड़ा जो गेट है ना, वास्तव में किसकी तरह काम कर रहा है, ये इतना बड़ा पूरा पूरा गेट एंड गेट की तरह काम कर रहा है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। ऐसे अपन निकल कितना आसान है, है ना, वास्तव में बहुत आसान होते हैं ऐसे प्रश्न, दिखने में लगता है और इतना बड़ा चित्र दे दिया कैसे करेंगे। देखना अगला सुनना, अगला और देखते हैं। आपको चित्र में दो परिपथ दिए गए, दर्शाइए कि परिपथ ए और गेट की भांति व्यवहार करता है, जबकि परिपथ बी जो है वो एंड गेट की भांति व्यवहार करता है। ऐसा कैसा प्रश्न देखो दोबारा पूछ लिया, इसको सोल्व करते हैं अपन। वास्तव में बहुत आसान है, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको भी। इसको मैं खाली इधर वाले को मिटा रहा हूँ, बात करता है। देखो इसमें ए जो है वो आपको कुछ ऐसा दे रखा है, ये ए की बात अभी, ये कौन सा गेट अपना, ये ए हो गया, ये अपना हो गया बी, और नॉट हो गया आगे, ये अपना नॉट गेट, ये नॉट गेट का प्रतीक है भाई, ये अपना हो गया आउटपुट वाई। अब देखो ऐसा गेट जिसको अपन ऐसे बनाते हैं तो कौन सा होता है, और गेट होता है, सिंपल सी बात है। और गेट के आगे अपन ने देखो ये ओ बना दिया तो उसका मतलब क्या बन गया, नोर गेट बन गया, नोर गेट और उसके आगे एक नॉट गेट और लगा हुआ है। अब देखो जब मैं इनपुट देखो शुरुआत के अंदर जीरो जीरो देता हूँ तो जीरो जीरो देता हूँ तो इस गेट की संक्रिया क्या होती है, ए और बी, यानी ए प्लस बी होती है। जीरो प्लस जीरो क्या बनता है, जीरो, जीरो को ये क्या बना देगा, नॉट गेट वन बना देगा। वन को जब अपन नॉट गेट में डालेंगे तो आउटपुट अपन को क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, सिंपल सी बात है। अब मैं मान लो ए को वन रख रहा हूँ, बी को जीरो रख रहा हूँ, तो जीरो प्लस वन क्या बनेगा, वन बनेगा। उस वन को इसका जो आउटपुट वन है उसको ये नॉट गेट बना देगा जीरो। इस जीरो को जब अपन इस नॉट गेट में फिर से डालेंगे तो जीरो को बना देगा ये वन, तो अपन को मिलेगा आउटपुट वन। फिर मान लो तीसरे केस में मैं जीरो और वन, यानी ए का मान जीरो है, बी का मान वन रखता हूँ, तो जीरो प्लस वन क्या बनेगा, वन बनेगा। इस इसके आउटपुट वन को मैं इस नोट में डालता हूँ तो इसको जीरो बना देगा, जीरो को ही फिर से क्या बना देगा, वन बना देगा, तो अपन को यहाँ पे आउटपुट में क्या मिला, वन। अब लास्ट केस में अपन देखो दोनों को क्या रख रहे हैं, वन वन रख रहे हैं, ये भी वन पे ये भी वन पे, तो वन प्लस वन वन ही बनेगा। अब वन को इसके आउटपुट को अपन नोट में डालेंगे तो जीरो बन जाएगा, उस जीरो को फिर से अपन इसमें डालेंगे तो वन बन जाएगा। देखो ये संक्रिया तो किसकी होती है, याद करो अपन ने शुरू शुरू वाला जो गेट अपन ने जब सिलेबस के टाइम पढ़ा था वो अपन ने पढ़ा था और गेट, और और गेट की संक्रिया ऐसी तो होती है ए प्लस बी। देखो वास्तव में ए प्लस बी बन रहा है, एकदम से किसकी तरह काम करे, और गेट की तरह। ये अपन से सिद्ध करवा रहा था। देखो इसने कहा सिद्ध करो कि परिपथ ए जो है वो और गेट की भांति व्यवहार करता है, अपन ने कर दिया। जबकि परिपथ जो बी है वो एंड गेट की भांति व्यवहार करता है। परिपथ बी कैसा है, देखो मैं यहाँ पे उसको बनाता हूँ। ये है आपकी नॉट गेट, एक नीचे भी नॉट गेट है, नॉट गेट में निवेश एक ही होता है, ध्यान रखना। और इन दोनों के जो आउटपुट हैं उनको अपन एक नोर गेट में डाल रहे हैं। ये अपने पास देखो एक नोर गेट हो गया और आपको आउटपुट पूछा है वाई। ये आपके ए और बी है, निवेशी संकेत आपके ए और बी है, निवेशी टर्मिनल, और ये आपको पूछा है। देखो कितना आसान है, इसको करता है। मैं इधर वाले इसको मिटा रहा हूँ, देखना शुरुआत के अंदर मैं देखो दोनों इनपुट ए और बी को जीरो रख रहा हूँ, ये भी जीरो है ये भी जीरो, तो मतलब ये नोट गेट है तो जीरो मैंने दिया तो ये वन बना देगा, इसको जीरो दिया तो ये वन बना देगा। देखो ये भी वन है ये भी वन है, है ना, दोनों वन वन हो गए। आपका ये वाला जो गेट है ये कैसा गेट है, देखो अभी भी अपन ने बात करी ये वाला खाली ये वाला इतने वाला गेट है, ये आपका और गेट है। और गेट की संख्या होती है ए प्लस बी, तो ये भी वन पे है ये भी वन पे, तो वन प्लस वन कितना हो गया, वन ही हो गया, यानी इसका आउटपुट तो वन है। इस वन को जब अपन इस नोट गेट आगे और दिख रहा है ना आपको, इसमें डालेंगे तो बन जाएगा जीरो, तो ये तो हो गया जीरो, सिंपल सी बात है। फिर मैंने मान लो इस ए को वन पे रखा, बी को जीरो पे रखा, ये वन पे है ये जीरो पे, तो वन पे था तो नोट गेट के कारण ये क्या बन जाएगा जीरो, ये आपके वन जीरो पे है ना, तो इस नोट गेट के कारण ये बन जाएगा वन। तो अपन देखो इसके अंदर इनपुट क्या दे रहे हैं, जीरो और वन, ये आपका कौन सा गेट है, और गेट है, और गेट जीरो प्लस वन होता है तो वन आएगा। उस वन को ये नोट गेट क्या बना देगा, जीरो बना देगा, आपको जीरो मिल गया। तीसरे केस की बात करते हैं, जब मैंने ए को जीरो ले रखा है, बी को वन ले रखा है, ए तो अपना जीरो है, बी वन है, तो जीरो को तो ये नोट गेट क्या बना देगा, वन बना देगा, इस आ, इस वन को क्या बना देगा, यहाँ पे जीरो बना देगा। अपन फिर इस और गेट के अंदर ये डालते हैं सिग्नल, तो देखो one plus zero, one plus zero one होता है, इस वन को फिर ये नोट क्या बना देगा, जीरो, फिर से आ गया जीरो।
लास्ट केस की बात करते हैं, मैं दोनों को वन वन पे रखता हूँ, ए का मान भी वन पे रखा, बी को वन पे रखा, तो वन को ये क्या बना देगा, जीरो। इधर भी इसको भी वन पे रख रखा तो इसको वन को ये क्या बना देगा, जीरो। दोनों इनपुट अपन किसमें दे रहे हैं, जीरो पे। तो आपको पता भी जो आपका ओर गेट होता है जीरो प्लस जीरो जीरो होता है, उस जीरो को ये नोट गेट क्या बना देगा, वन बना देगा। अब देखना है एक बार गौर से, क्या ये संक्रिया ठीक एंड गेट के जैसी आपको नहीं दिख रही? बिल्कुल दिख रही है। एंड गेट में यही तो होता है कि जब दोनों में से दोनों निवेशी आपके एक पर होते हैं तभी आपको आउटपुट एक मिलता है, तो अपन को मिल रहा है। तो मेरे प्यारे साथियों, ये था आपका पूरा इस पेपर का निचोड़, और मैं कहता हूँ कि पूरी Class 12th का निचोड़। इतने प्रश्न अगर आप लोगों ने कर लिए तो मैं कहता हूँ बल्ले बल्ले है आपकी, ठीक है। आप सभी को बहुत असीम शुभकामनाएं प्रेषित करता हूँ। बस आप सभी अपना जो प्रेम है वो मेरे साथ निरंतर देखो बनाए रखें, निरंतर बढ़ाए रखें और निरंतर बढ़ता ही जाए। चरघातांकी रूप से, जैसे अभी धारा में अपन वृद्धि कर रहे थे, चरघातांकी रूप से आप सभी का जो प्रेम है वो भी मेरे लिए बढ़े, ऐसी मैं आप सभी से आशा करता हूँ। और आप सभी का जो पढ़ाई का ग्राफ, आप सभी के जो जीवन का ग्राफ, आप सभी की जो खुशियों का ग्राफ है वो इस प्रकार चरघातांकी रूप से निरंतर देखो बढ़ता रहे, निरंतर वर्धमान आपका ग्राफ रहे। तो ऐसी आशा के साथ मैं आज की इस सभा की देखो समाप्ति यहीं पर करता हूँ। और आप सभी को जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनकी पीडीएफ मैंने उपलब्ध करवा दी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक दिखेगा, आप वहाँ पर जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, ताकि आगामी जो भी कुछ सूचनाएं होंगी, चाहे वो एग्जाम्स के रिगार्डिंग हो, चाहे फिर वो सिलेबस के रिगार्डिंग हो, चाहे फिर वो हमारे टाइम टेबल के रिगार्डिंग हो या आपके करियर के रिगार्डिंग हो, ट्वेल्थ के बाद आप क्या करोगे इसके बारे में भी अपन देखो विस्तार से लाइव चर्चा करेंगे। आपके साथ बहुत ही जल्दी देखो लाइव भी रूबरू होऊंगा। तो ये सारी चर्चाएं अपन करेंगे एक सही नियत समय आने के बाद। तब तक आप अपना अध्ययन करते रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, चुस्त रहें, तंदुरुस्त रहें और लगातार जो है पढ़ाई करते रहें और Insta Guruji को थोड़ा थोड़ा याद करते रहें। मैं आपको फिर से एक बात रिपीट करना चाहूँगा, इस बार जब आपका रिजल्ट आएगा और जो बच्चे शानदार अंकों के साथ उत्तीर्ण होंगे उनके साथ मेरा एक शानदार सा लाइव सेशन होगा और आपके लिए कुछ अच्छा करने का मैं प्रयास करूंगा। तो आप ज़रूर जब आपका रिजल्ट आए तो अपना जो रिजल्ट है वो मुझसे ज़रूर साझा करें। आप कहाँ साझा कर सकते हैं ये मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, टेलीग्राम चैनल के ऊपर ही बताऊंगा आपको कि मैं अपने व्हाट्सअप नंबर आपको वहाँ पे दूंगा या फिर अपने जो टेलीग्राम प्रोफाइल है वो मैं आपको वहाँ पे दूंगा। तो वहाँ पर आपको अपना जो रिजल्ट है वो अपनी फ़ोटो के साथ मुझे भेजना है और फिर अपन आगे का जो कार्रवाई है या आगे का जो कार्यक्रम है वो अपन बड़े मनोरम तरीके से करेंगे।